Hello friends, this is Espy Singh and welcome to Smarter Every Day My dear friends, आप लोग continue message करते रहते हैं, comment करते हैं कि सर एक्जाम कब होंगे, कैसे होंगे, subjective होंगे, object होंगे बहुत सारी problems और बहुत disturb भी हैं आप सब कि क्या होगा तो चलिए कुछ news आई है, लेकिन ये CCS University की है 14 चरण से University की है, Merit से तो चलिए देखते हैं इस news में क्या बताया गया है CCS University का परिच्छा सर्यूल तै दो जुलाई से होंगी UGV PG की परिच्छा है, यहाँ पर तो ये बात कर रहा है UGV PG की परिच्छा है ठीक है, और वहीं पर 10 से 30 जून तक क्रिस्म का लिन अवकास घोशित किया गया है ठीक है, और ये अपकी 14 चरण से University, Merit अगे कहा गया है, कि Merit 4, 34 विश्विदा लेक convert के कारेजों में वार्षिक परणाली के कोर्सों की परिच्छा हैं दो जुलाई से होंगी वीवी 3 दिन के अंदर परिच्छा कारेगरम जारी कर देगा दूती और तृती वर्ष के छातुन की परिच्छाएं कराई जाएंगी वहीं पे B8 अब आपका मेन पॉइंट आया B8 Final Year की परिच्छाएं एक सिप्तमबर से होंगी ठीक है अब जो CCS University के स्टुडेंट है B8 Second Year के उनको बिल्कुल कताई Free Mind होकर के पढ़ाई करना है क्योंकि उनकी Date clear हो गई है कि आपकी परिच्छाएं एक सिप्तमबर से होनी है ठीक है बाकी जो उनकी जो उनकी उनकी जल्दी ही कलियर हो जाएगी क्योंकि जब एक उनकी डिसीजन ले लेती है तो दूसरी उनिस्टी को डिसिजन लेने में आसानी हो जाती है देखिए वही वीवी की तरफ से 10 से 30 जून तक केंपेस कॉलेजों में ग्रीश्म कालिन अवकास घुसित कर दिया गया है आगे पढ़ते हैं उसको फिर लिखाए रजिस्ट्रार धीरिंद कुमार वर्मा ने बताया कि दो जुलाई से परिच्छाएं कराड़े का पूरा कारेकरम बनाया जा रहा है पहले से बनाए गए केंदरों पर सोसल लिस्टेंसिंग के साथ परिच्छाएं कराई जाएंगी इनमें UG में 2 ती और 3 वर्ष एमं PG में अंतिम वर्ष की परिच्छाएं कराई जाएंगी यह आपका जो B8 है यह परिच्छाएं जो परिच्छाएं समाप्त हो जाएंगी निपड जाएंगी और उसके बाद ही आपका बीड यानि कि एक सिप्तमबर से आपका एक्जाम सुरू होगा ठीक है मटेफरेंस उसके बाद देखिए बीड पर्थम वर्स के चाट चात्रों की परिच्छाएं होंगी या इन्हें भी प्रोनत किया जाएगा समस्टर की परिच्छाएं वर्सिक परिच्छाओं के साथ कराई जाएंगी या इन्हें अगस्त में कराएं इन सभी निर्नेओं पर 15 जून को होने वाली परिच्छा समिती की बैठक में मोहर लगेगी यानि की बीट सेकेंड ये तो क्लियर होगे लेकिन फरस्ट इयर अभी भी अटका हुआ है प्रमोट होगा की नहीं होगा और क्या होगा इस बारे में 15 जून को क्लियर हो जाएगा जल्दी ही पूरा परिच्छा कारिगरम CSU की वेबसाइट पर अप्लोड कर दिया जाएगा बता दें कि UG पर्थम वर्स में 1,10,136 हैं ओके इनको प्रोनत किया जाएगा और my difference जहां तक मेरा नुमान है कि जब UG और PG के फर्स्ट पर्थम वर्स के श्रेंट्स को जब प्रमोट किया जा रहा है तो B8 फर्स्ट इयर को भी प्रमोट किया जाएगा ऐसा 99% चांस है ठीके जहां तक जो B8 फर्स्ट इयर के शात्र हैं उनको भी प्रमोट कर दिया जाएगा लेकिन क्लियर नहीं है अभी आपने नुज में पढ़ लिया ठीके कि इनकी परिछाएं होंगी या नहीं होंगी प्रोनत किया जाएगा क्या किया जाएगा इस बारे में 15 जून को बैठक होगी यूजी दूतिय वर्स में 1,3447 फाइनल येर में 1,34645 चात्र की परिछा होगी पीजी पर्थम वर्स में 24,374 चात्र को परोनत किया जाएगा दूतिय वर्स में 27,749 चात्र की परिछाएं होंगी तो इस प्रकार से माइट इफ्रेंट्स ये थी आपकी निउस और तो आप हैं B.A. के इस्ट्रेंट B.A. सैकंड येर के एक्जाम आपके 1 सप्तम्बर से होने है तो आप अपनी प्रिपेरेशन में पूरी तरीके से लग जाएए जो बाकी इस्ट्रेंट हैं तो उनकी भी डेट जल्दी ही आ जाएगी ठीक है और आप दुबारा से निउस को देख सकते हैं या गूगल पर जाकर के भी इसको पढ़ सकते हैं देख सकते हैं ठीक है क्लिर हो गया ना बिएड फाइनल इयर की परिछा एक सितंबर से होंगी चलिए अब अपनी पढ़ाई में बेतिन तरीके से लग जाएए मैं और अपने जो टॉपिक्स हैं उनको जरूर कमेंट में छोड़िए किसर ये टॉपिक्स हमको क्लिर करवा दीजिए ठीक है ये स्टेंट थैंक यू मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में